ओम नमाशिवाय वैशाक मास क्रिश्म पर्ष सप्तमी तिथी शनीवार मूल नक्षत्र दिन में धाई वजे तक लगा रहेगा तत पस्चात पूर्वा साढ़ा नक्षत्र लग जाएगा जिसके नक्षत्र स्वामी शुक्रदेव है आज के जन में जातक सुन्दर, सुखी, सांत गुद्धी वाले भागिशाली और लोगप्री होते हैं ये नम्र सुभाव वाले इमांदार, संवेदन सील, आसावादी और उदार हिरदय वाले होते हैं ये खरचीले मानसिक्ता वाले, आधुनिक, इलक्टानिक उपकरणों के सौकीन और संग्रह करने वाले, घनिष्ट मित्रों सहयुक्त, कलाव और अभिनाय में रूची रखने वाले भी होते हैं ऐसे जात तक सक्रिय मानसिक्ता वाले और सफलता के उच शिखर तक पहुँचने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, ब्रियस्पति और सुक्र की स्थिति अनकूल गई, तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज धनू राशी में ही चलते रहेंगे मेर्श राशी के जातकों के लिए सनी चंद्रमा मंगल का योग आपके भाग भाव में बन रहा है काम करने में थोड़ी रुकावट संभावित है, मगर अपनी भावनाओं को खुल कर दूसरों से साजा करें आत्म संतुष्टी महसूस होगी सुख भाव में राहू होने की वजह से पारिवारिक सुख शांती में कमी संभावित है मगर विवेचणात्मक कारियों में पत्नी की सलाह लाभ गायक सिद्ध होगी अधिकारियों वह सासन सप्ता का सहयोग बना रहेगा माता के स्वास्त की चिंता और रोजगार संबंधी उतार चढ़ाव संभावित है विध्याथियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा सिख्षा प्रत योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनुकूल रहेगा बिश्राशी वाले जात्कों को अपने संबंधित कारेच्छेत से संघर्ष की इस्तिती और उतार चढ़ाव बना रहेगा आप साहस और धैरे के साथ उसका निप्टारा भी समयश रहते कर लेंगे हर काम को करने में प्रयास अधिक करना पड़ेगा मगर अधिकतर मामलों को अपने बुद्धिक और सल और अधिकारियों के सहीयोग से सुझधाने में सफल रहेंगे आपकी योजनाओं में विवाद की इस्तिती संभावित है पुरानी आदितों में सुधार से आपके व्यक्तित में और निखार आएगा पारिवालिक सदस्यों के स्वास पर ध्यान देना होगा नीजी संबंदों की अंदेखी ना करें छोटी यात्रा या प्रवास की स्थिती संभावित है मिथुन डाश्य वाले जातकों को कारे छेदर की ब्यस्तता बनी रहेगी नई नई कारी और जिनाव की रूप रेखा बनती रहेगी मगर कुछ काम बाधित हो सकते हैं साजेदारी के कामों में नुकसान की संभावना बनती है नीजी वर रिष्तेदारों के बीच का नावपूर्ण स्थिती संभावित है मगर पारिवारिक प्रेरणा और पत्नी की सलाह लावदायक सिद्ध होगी विद्याथियों के लिए समय अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी नौकरी करने वाले व्यक्तियों को खुशी महसूस होगी हर काम मासानी से संभन होगा कुछ नए कामों को सीखने का मौका मिलेगा और वैवाहिक प्रयास खलिभूत होंगे करक राशे के जातकों को आपसी रिष्टों में तनाव और विबाद की संभावना बनती है कारिछेतर में मुश्किलें पैदा हो सकती है आपका आतिसर आत्मविश्वास नुकसांदायक इस्तिती में ले जा सकता है मन में उठ रहें नकारात्मक विचारों से दूर रहें और अपने कारिछेतर की मर्यादा का ध्यान रखें दूसरों की भावनाओं को समझने की कोशिश करें आर्थिक लाव में सहयोग मिलेगा संतान के प्रतिचिंता का माहौल बना रहेगा विध्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा और पारिवारिक सदस्यों के स्वास पर ध्यान देना चाहिए सिंग राशिवाले जात्तक अपने खान पान पर विशेश ध्यान दे पेट संबन्धी समस्याएं बढ़ सकती है आपका आत्मिश्वास और उर्जा अस्तर दोनों प्रभावित रहेगा आपके काम पहले जैसे ही चलते रहेंगे मगर रचनात्मप प्रयासों में कमी आएगी और सोतंत्र विचारों की अभिव्यक्ति मुखर होगी आर्चिक मामले में नय निवेश का योग बना हुआ है विद्याक्षियों को मेहनत अधिक करनी पड़ेगी नयायालय यावाद विवाद संबंदित मामलों में अनुकूलता मिलेगी वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे और पारिवारिक पतिष्ठा में बृत्थी होगी कन्या राशी वाले जातकों के लिए धन लाव के कई आउसर सामने आएंगे महत्पूर्ण व्यावसाईक योजनाओं का निमंत्रन और साजेदारी के प्रस्ताव संबावित हैं प्रापर्टी संबंदि मामलों में निवेश का योग बना हुआ है जो की लावदायक होगा मित्रों और संबंदियों का सहयोग भी आपके लिए लावदायक रहेगा वैवाहिक योजनाएं फलिभूत होंगी और सामाजिक प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी स्वास्त के प्रतिध्यान गफना होगा सांसों से और पेट से संबंदित समस्याएं संभाविक हैं विद्याखियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा अध्यान अध्यापन में मेहनत करनी पड़ेगी तुला कासी वाले जातकों के लिए कुछ मामलों में सहयोग मिलेगा और कुछ मामले प्रतिकूल होंगे इस दोरान अपनी योजनाओं के लिए कुछ निरने गलत सावित हो सकते हैं किसी काम में संभावित देरी से हतोपसाहित ना हो धैर पूरक अपने प्रयास जारी रखते हैं अपने विचारों को खुल कर प्रस्तुत करने की कोशिश करें आर्थिक लाव आपके मेहनत के अनुसार मिलता रहेगा अध्यन अध्यापन के लिए समय अनुकूल है रुके हुए या विवादित मामले सुलच सकते हैं और ने विष्टों की बुनियाद मजबूत होगी ब्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के अपनी कारी वजनाव में छिदरान वेशी प्रवरित्ती उचित नहीं होगी दिलों दिमाग में अत्यधिक गहराईत कक सोचने और विष्टों करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी जिससे निरने लेने में दिकत महसूस होगी और अनावश्यक बिलंब संभावित है नीजी संबंधों और पारिवादिक सलाह की प्रिणन लेते हुए कारी वोजनाव को लागू करें सहुलियत मिलेगी विध्यार्थियों के लिए आलस से भरा दिन होगा आर्थिक पक्स सामाने रहेगा वाहन सावधानी से चलाएं और अपने स्वास पर विशेश ध्यान देते रहें धनुरासी वाले जातकों को अत्यधिक उर्जा महसूस होगी आपका उर्जा अस्तर सबसे अधिक बढ़ा हुगा होगा इस उर्जा को सकारात्मक रूप से अपनी कारी ओजनाओं में निवेशित करते जाएं हलाकि बार बार नकारात्मक बिचार और अनावर्षेक उत्यजना का दोर आता रहेगा अपने आपको धैर और सैयम के साथ हमियांसित करना चाहिए जबकि आर्थिक लाव मन मुताबिक मिलता रहेगा शिक्षा प्रत्योगता के लिए समय निकूल है अध्यन अध्यापन में लाव मिलेगा वैवाईक मामलों में सफलता मिलेगी मकर राशे वाले जातकों को गारी छेतर में सफलता और आर्थिक लाव में सहायता मिलती रहेगी मगर मीजी मामलों में जटिलताएं संभावी थाए अप व्याय की सित्य बनी हुई है यह व्याय स्वयम और परिवार जोनों के स्वास पर भी संभावी थाए आप अपनी योजनाओं को कुछलता से नियंत्रित करते रहेंगे परिसित्यों को ध्यान में रखते हुए आत्मसंयम आवस्रक होगा आर्थिक पक्ष सामानी रहेगा अध्यान ध्यापन में परिश्रम आवस्रक है पारिवारिक तालमेल और नीजी संबन्नों को ध्यान रख में रखना चाहिए दूर की कुछ योजनाओं में रुकावट की संभावना बनती है कुम्बराशी के जातक कारेच छेत्र की प्राथमिक्ताओं के आधार पर काम करने में सफल रहेंगे आपकी असपस्ट सोच और बुद्धिक उसल का इस्तेमाल लावदायक माहौल पैदा करेगा आर्थिक लाव का मार्ग खुला हुआ है पहले की रुकी होई योजनाओं को लगू करने का समय हो चुका है विबादित योजना में समझावता करना लावदायक रहेगा शासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा धार्मिक भावना बलवती होगी सामाजिक ब्यस्ता बढ़ी रहेगी और पारिवारिक सुक्सवार्ण में बृध्धी होगी मीन राशी वाले जातकों को धैर और सहयम से काम लेना चाहिए कार छेदर में विकास की गती धीमी हो सकती है मगर आर्थिक मामलों में सहयोग मिरता रहेगा अपनी योजनाओं के निरने लेने में उतार चड़ाव की इस्थिती बनी रहेगी आपके कारियों में और प्रत्यासित रुकावट भी संभव है और उत्साह वा आत्म विश्वास में कमी महसूस होगी धैर पूर्वक अपनी रुकी हुई योजनाओं को चालू करें संतान के प्रति चिंता बनी रहेगी बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सामानी रहेगा और पारिवारिक माहौल में सामंजस बिठा कर चलना चाहिए आज के लिए वस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए